नमस्कार, आप देख रहे हैं NDTV Rajasthan. मैं हूं आपके साथ मनीष शर्मा। खबरों की शुरुआत में बात कर लेते हैं sirohi की, जहां पर रेवदर उपखंड के जालमपुरा में जमीन के नीचे छिपा रखी शराब का जखीरा मिला है। पंजाब निर्मित शराब के पाँच सौ छिहत्तर कार्टन एक साथ जब्त किए गए हैं। एक व्यक्ति को हिरासत में लिया गया है। और आपको जानकारी में ये भी दे दूं कि पुलिस बता रही कि मुखबिर से सूचना मिली थी कि सरहद जालमपुरा में खेत के अंदर अवैध शराब का बड़ा जखीरा छिपाया गया है। इसको लेकर पुलिस ने पिछले कई दिनों से खुदाई का काम चालू कर रखा था और इसके बाद जालमपुरा में शैतान सिंह के खेत से अवैध शराब का जखीरा मिला है। खेत में करीब पाँच से छः फीट अंदर खुदाई करके शराब को छिपाया गया था। इसके ऊपर बाजरे की फसल बोई गई थी ताकि यहाँ किसी को शक ना हो। पुलिस ने करीब बारह घंटों तक पूरे खेत में जेसीबी से खुदाई करवाई और रविवार देर रात को यानी कि कल देर रात को पाँच सौ छिहत्तर कार्टन अवैध शराब के बरामद किए। शैतान सिंह की हिरासत में लिया गया है। जानकारी ये भी सामने आ रही है कि ट्रक से ये शराब डिलीवरी हुई थी, उसे जालोर जिले के जसवंतपुरा पुलिस ने करीब बीस से पच्चीस दिन पहले जब्त किया था। तो जमीन में मिला है शराब का जखीरा, पाँच सौ छिहत्तर कार्टन जब्त किए गए हैं। तो जमीन के अंदर ये शराब का जखीरा मिला है। जमीन के ऊपर फसल बोई हुई थी ताकि किसी को शक ना हो। और इस मामले में एक व्यक्ति जिसका नाम है शैतान सिंह, उसको कस्टडी में लिया गया, पूछताछ उससे की जा रही है। और आप ये भी जान लीजिए कि जिस ट्रक से ये शराब डिलीवरी हुई थी उसे जालोर जिले की जसवंतपुरा पुलिस ने करीब बीस से पच्चीस दिन पहले जब्त किया था। तो शैतान सिंह नाम का व्यक्ति है जिसे कस्टडी में लिया गया है और इसी व्यक्ति ने जिसको कस्टडी में लिया गया है खेत में करीब पाँच से छह फीट अंदर खुदाई करके शराब को इसने छिपाया था और उसके ऊपर खेती की हुई थी बाजरे की, ताकि किसी को शक ना हो। लेकिन पुलिस ने ये कार्रवाई की है, बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है, एक व्यक्ति को कस्टडी में ले लिया है। sirohi की तस्वीरें आपके सामने मैं रख रही हूं, जहां पर रेवदर उपखंड के जालमपुरा में जमीन के नीचे खुदाई करके ये शराब का जखीरा छिपा रखा था। पंजाब निर्मित शराब बताई जा रही है। पाँच सौ छिहत्तर कार्टन जब्त कर लिए गए, एक व्यक्ति को कस्टडी में ले लिया गया है। तो आप देख पाएंगे कि जेसीबी ने कई फीट खुदाई की, घंटों ये एक्शन चला है और उसके बाद पाँच सौ छिहत्तर कार्टन जब्त किए गए हैं। शराब का जखीरा जब्त कर लिया गया है और शैतान सिंह जिसका नाम है उस व्यक्ति को कस्टडी में ले लिया गया है। पंजाब निर्मित शराब बताई जा रही है। कहां से ये शराब की डिलीवरी हो रही थी, कहां तक ये डिलीवरी होनी थी, कौन वो व्यक्ति है जो कि ये सप्लाई करता था, कब से ये सिलसिला चला आ रहा था, ये सवाल अब खड़े हो चले हैं। मुखबिर की सूचना के आधार पर ये कार्रवाई की है।
सरहद जालमपुरा में खेत के अंदर अवैध शराब का बड़ा जखीरा छिपाया गया था। और इसी खबर पर मेरे साथ कोमल मौजूद हैं, उन्हीं का रुख करना चाहेंगे। कोमल, क्योंकि शैतान सिंह नाम का व्यक्ति जिसने जमीन पर, जमीन के अंदर कई फीट खुदाई करके, गड्ढा करके उसने शराब का जखीरा छिपा रखा था, ऊपर बाजरे की फसल बोई हुई थी ताकि किसी को शक ना हो। हालांकि उसको अब कस्टडी में पुलिस ने ले लिया है। क्या ये पूछताछ में बता रहा है कौन वो था व्यक्ति जो डिलीवरी कर रहा था इस शराब की, कहां तक डिलीवरी होनी थी, कहां से डिलीवरी हो रही थी, कब से सिलसिला चला आ रहा था, क्या डिटेल मिल पाई है पूछताछ में?
अब देखिए, ये शराब की तस्करी का एक बड़ा नया तरीका है। अब तक तो तमाम आपने देखा कि दूध की टैंकर में और अनाज में और तमाम तरह से लोग ले जाते थे, लेकिन पहला ऐसा नया तरीका है जिसमें जमीन के अंदर छह फुट के अंदर गड्ढा खोद के और उसके अंदर शराब रख करके और फिर उसके बाद डिलीवरी करने का एक पहला ऐसा वाकया आया है। उसके ऊपर फसल बोई गई है ताकि किसी को शक ना हो। एक्चुअली जो मंडार बॉर्डर है वो गुजरात और rajasthan के सरहद का, जहां से तमाम जो है शराब की जो खेप आती है, हरियाणा की हो चाहे चाहे चंडीगढ़ निर्मित हो, वो सब सब उसी, उसी रास्ते से महफूज अपने आप को मानते हैं और वहां से वो शराब की जाती थी।
हाँ। हम्म।
लेकिन वहां पे तमाम जब ये चुनाव हुआ और चुनाव में धरपकड़ चालू हो गया तो इन लोगों ने ये तरीका अपनाया कि वहां आती है, वहां पे उसको खाली कर लेते हैं और उसके नीचे वहां पे शराब रख के और इसके बाद फिर धीरे धीरे वहां से डिलीवरी करते हैं। ये ये बड़ा रैकेट है। अभी पूछताछ में बहुत चीजें क्लियर नहीं हुई हैं और मुझे लगता है कि इसके इससे बड़ा खुलासा हो सकता है जिस तरीके का इन लोगों ने एक नया तरीका ढूंढा है।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका कोमल, तमाम जानकारी इस खबर पर देने के लिए। पूछताछ में क्या बातें सामने आएंगी ये भी आप जानकारी पहुंचाएगा दर्शकों के बीच। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका। और चले बढ़ते हैं।